नमस्कार, आप देख रहे हैं SKP live news. धार जिले के रिंगनोद के ग्राम मउडी में आपसी रंजिश को लेकर एक व्यक्ति की गोली मारकर हत्या। दरअसल मृतक बाबूलाल गांव का पंच होने के कारण आपसी निपटारा करते थे, लेकिन एक नाबालिग युवती के मामले में निपटारा नहीं करवाने के कारण आरोपियों ने सोमवार को रात करीब 10 बजे के आसपास गोली मारकर हत्या कर दी। घटना की सूचना मिलते ही रिंगनोद पुलिस मौके पर पहुंची। घायल व्यक्ति को तुरंत सरदारपुर के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने मर्ग कायम कर २ आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं एक आरोपी अभी भी फरार है। पुलिस ने फरार आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। वहीं 302 के तहत प्रकरण पंजीबद्ध कर लिया है। पुलिस के द्वारा अनुसंधान जारी है, जैसा कि sdop रामसिंह मेडा के द्वारा बताया गया। देखें खबर SKP live news पर।
क्या है सर?
ये एक राजू पिता जोगडिया गिरवाल है उसका लड़का पोर्शिया की नाबालिग लड़की को आज से करीब सात महीने पहले भगा कर ले गया है। उसी बात उसी प्रकरण में राजू का भी नाम इस उस प्रकरण में था। राजू ने अपनी जमानत हाई कोर्ट से करवा ली है। ये चार पाँच दिन पहले बाहर आया और रवि जो अभी भी फरार है, ये बाबूलाल मृतक से समझौता करवाना चाह रहा था, तुम इसमें इस प्रकरण में पढ़ो और समझौता करवा दो। तो बाबूलाल ने इसको मना कर दिया था कि मैं तुम्हारे प्रकरण में पढ़ना नहीं चाहता हूँ। इसी बात को लेके राजू और समीर ने कल अपने साथियों के साथ कल रात्रि में बाबूलाल के घर जाके उसको गोली मार दी। छर्रे लगे हैं उसके गले में और सीने पे, जिससे उसकी मृत्यु हुई है। राजू और समीर को हमने राउंड अप कर लिया है। प्रकरण पंजीबद्ध है तीन सौ दो में और अनुसंधान जारी है।
सर नाम पता?
मैं रामसिंह मेडा, sdop सरदारपुर।
कर रहे हैं तो अपन बना लेंगे।